Hello friends, welcome to A twenty four knowledge a official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Uttar Pradesh police constable admit card 2024 आप कैसे डाउनलोड कर सकते हैं, इसके स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस के बारे में हम बात करेंगे इस वीडियो में। तो यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए कि इसके ऑफिशियल वेबसाइट है जहाँ पर 20 अगस्त 2024 से आपका date of download admit card आपका यहाँ पर जारी हो गया है और इसके स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस के बारे में हम बात करने वाले हैं। इसका फ्रेंड जो डायरेक्ट लिंक है वो आपको जॉबरास्ता डॉट कॉम पर मिल जाएगा, वहां पर जाकर आप इसकी डिटेल्स को चेकआउट कर सकते हैं और आप अपने एडमिट कार्ड को डाउनलोड कर पाएंगे। अब फ्रेंड्स आपका जो एडमिट कार्ड है कब कब आपको शो करने करेगा, तो यहाँ पर देखिए अगर आपका एग्जाम तेईस आठ दो हज़ार चौबीस को है तो आपका जो एडमिट कार्ड है वो बीस आठ दो हज़ार चौबीस को जारी होगा। अगर 24 को है तो 21 को आपको एडमिट कार्ड मिलेगा, 25 का एग्जाम है तो 22 तारीख को आपका एडमिट कार्ड मिलेगा, 30 तारीख को अगर आपका परीक्षा है तो आपको 27 तारीख को प्रवेश पत्र आपका जारी होगा और 31 तारीख को अगर आपका एग्जाम है तो 28 आठ दो हज़ार चौबीस को आपका एडमिट कार्ड जारी होगा। तो इसके लिए आपको आना होगा इस पोर्टल पर और यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए एक सेक्शन है कैंडिडेट लॉगिन का, आप इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने ओपन होगा जहां पर आप अपना रजिस्ट्रेशन नंबर डालेंगे, आपकी जो डेट ऑफ बर्थ है, डेट, मंथ एंड ईयर, ये आपको यहाँ पर एंटर करना है और ये एंटर करने के बाद आपको फ्रेंड्स सिंपली साइन इन वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपके सामने जो आपका डैशबोर्ड है ये ओपन हो जाएगा, जहां पर आपको आपका रजिस्ट्रेशन नंबर शो करेगा और उसके बाद फ्रेंड्स आपको आपका लॉगिन टाइम भी यहां पर शो करेगा। यहां पर देखिए आप अपने एप्लीकेशन फॉर्म को डाउनलोड कर सकते हैं। इसके बाद नीचे आपको एक ऑप्शन मिलता है डाउनलोड एडमिट कार्ड का, आप इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे आपके एडमिट कार्ड को डाउनलोड करने के लिए। इसके बाद फ्रेंड्स आपके सामने यहाँ पर देखिए आपका जो एडमिट कार्ड मीन्स प्रवेश पत्र है आरक्षी नागरिक पुलिस पद के लिए मीन्स UP Police Constable के लिए, वो आपके सामने यहाँ पर ओपन हो जाएगा और यहाँ पर आपको क्लिक here to print का ऑप्शन मिलेगा, जहां से आप इसका प्रिंट आउट सेव करके अपने पास रख सकते हैं। इसके लिए फ्रेंड्स यहाँ पर आपको पंजीकरण संख्या के साथ साथ आपको आपका रोल नंबर, आपका नाम, इसके अलावा जो आपका होम डिस्ट्रिक्ट या होम स्टेट है, डेट ऑफ बर्थ है, परीक्षा कोड, परीक्षा सेंटर नेम और परीक्षा का जो एड्रेस है वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है। इसके बाद फ्रेंड्स नीचे आने पर आपको यहाँ पर आपकी जो परीक्षा डेट है वो देखने को मिलेगी, साथ में परीक्षा का समय आपको यहाँ पर दिया गया है। अब जैसे परीक्षा का समय है 10 से 12 बजे, तो आपको फ्रेंड्स जो रिपोर्टिंग टाइम है वो आपका 8 बजे का रहेगा और जो गेट क्लोजिंग है वो 9:30 बजे आपकी हो जाएगी। तो आपको आपके एग्जाम स्टार्ट होने से कम से कम 2 घंटे पहले आपको रिपोर्टिंग करनी होगी और एग्जाम स्टार्ट होने से आधे घंटे पहले गेट बंद हो जाएगा। गेट बंद होने के समय के बाद किसी भी अभ्यर्थी को परीक्षा केंद्र में प्रवेश की अनुमति नहीं दी जाएगी। साथ में यहाँ पर मूल आधार कार्ड लाना आपका यहाँ पर जरूरी है, मतलब ओरिजिनल आधार कार्ड आपको लेके जाना होगा।
यह प्रवेश पत्र बस टिकट के रूप में मान्य होगा। इसके लिए निर्देश संख्या डी सिक्स में अंकित आपको यहाँ पर जानकारी दी गई है। तो यहाँ पर देखिए, पहचान की पुष्टि के लिए आपके साथ आपको आधार कार्ड लेके जाना होगा, जिसमें 12 अंकों की आधार कार्ड संख्या लिखी हो। इसके अलावा कोई भी अन्य पहचान पत्र स्वीकार नहीं किया जाएगा। जिन अभ्यर्थियों ने आवेदन के समय आधार कार्ड का विवरण नहीं दिया है, उसे बिंदु एक में उल्लिखित आधार कार्ड के साथ एक अन्य वैध सरकारी पहचान पत्र जैसे ई आधार, पासपोर्ट, ड्राइविंग लाइसेंस आपको लाना होगा। इसके अलावा फ्रेंड्स यहाँ पर नीचे आपको इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं, तो आप परीक्षा केंद्र पर अभ्यर्थी को एडमिट कार्ड, आपका आधार कार्ड आपको लेके जाना है, आपका वहाँ पर बायोमेट्रिक या आइरिस या फोटोग्राफ आपका वहाँ पर लिया जाएगा और उसके बाद कुछ इंस्ट्रक्शंस आपको यहाँ पर दिए गए हैं। परीक्षा के लिए जो निर्देश दिए गए हैं इसमें आपसे कहा गया है ऑफलाइन लिखित परीक्षा ओएमआर आधारित आपकी यहाँ पर परीक्षा होगी। परीक्षा 120 मिनट की अवधि की है। इसमें 150 वस्तुनिष्ठ प्रकार के प्रश्न होंगे, मतलब 150 ऑब्जेक्टिव टाइप पेपर आपके होंगे। प्रत्येक प्रश्न के लिए सही उत्तर के लिए दो अंक आपको मिलेंगे और गलत उत्तर के लिए 0.50 मार्क्स आपके यहाँ पर काट लिए जाएंगे। इसके लिए फ्रेंड्स यहाँ पर आप केवल नीले या काले बॉल पेन का जो है वो आप यूज़ कर सकते हैं और इसके अलावा उत्तर बदलने के लिए किसी भी वाइटनर, इरेजर, ब्लेड का उपयोग करने की अनुमति आपको नहीं है। सामान्य निर्देश क्या दिए गए हैं कि अभ्यर्थियों को परीक्षा हॉल के इस अंदर केवल admit card, photo ID proof, नीला या काला पेन ले जाने की अनुमति होगी। पेंसिल, स्याही, स्केच पेन या जेल पेन का प्रयोग पूर्णतः वर्जित है। इसके अलावा ये भी सामग्री आप लेके नहीं जा सकते। तो यहाँ पर फ्रेंड्स क्योंकि जो ये परीक्षा है इसके लिए फ्रेंड्स आपका यहाँ पर एडमिट कार्ड जारी हो गया है और क्योंकि ये री एग्जाम है तो यहाँ पर फ्रेंड्स जो जो चेकिंग है वो सही ढंग से होगी और आपका एक डिजिटल फोटो भी आपका लिया जाएगा, जिसके लिए अलग से एक अपडेट जारी किया गया था यूपी पुलिस के द्वारा। यही इंस्ट्रक्शंस आपको फ्रेंड्स इस नोटिस में इंग्लिश में भी देखने को यहाँ पर मिलते हैं। तो यहाँ पर फ्रेंड्स ये नोटिफिकेशन आपका यहाँ पर जारी हो गया है और इसके लिए फ्रेंड्स आपको यहाँ पर जो फ्री बस सुविधा है वो भी आपको दी जाएगी। तो यहाँ पर कहा गया है प्रवेश पत्र मूल फोटो पहचान पत्र के साथ बस टिकट के रूप में भी मान्य रहेगा। तो अगर आप इस एडमिट कार्ड को शो करते हैं तो आपको जो आपका उत्तर प्रदेश राज्य सड़क परिवहन निगम की निःशुल्क बस सेवा की सुविधा भी आप ले सकते हैं। इसके लिए प्रवेश पत्र की अतिरिक्त दो छाया प्रति अपने पास रखें, एक प्रति परीक्षा केंद्र के जनपद तक की बस यात्रा और दूसरी प्रति आपकी वापसी की यात्रा के लिए बस कंडक्टर को आपको उपलब्ध कराना होगा। तो आप जो इस एडमिट कार्ड है इसकी फ्रेंड्स यहाँ पर जो आ, जो फोटोकॉपी है वो कम से कम दो फोटोकॉपी आप अपने साथ करवा लें, जिससे जब आप जाएं तो आप एक फोटोकॉपी उनको शो करेंगे कंडक्टर को तो आपको टिकट नहीं लगेगी, और जब आएंगे तब भी आप इस जो है आपके एडमिट कार्ड को शो करेंगे तो अब भी आपकी टिकट नहीं लगेगी। बस ये ध्यान रखिएगा, मूल फोटो पहचान पत्र के साथ आपका ये टिकट मान्य रहेगा, तो आपकी आईडी प्रूफ का भी आप फ्रेंड्स फोटो स्टेट जरूर शो करें।
तो यहाँ पर फ्रेंड्स जो इंस्ट्रक्शंस है वो मैंने आपको प्रोवाइड कर दिए हैं। जो भी आपकी एग्जाम डेट है उससे फ्रेंड्स तीन दिन पहले ही आपका जो एडमिट कार्ड है वो जारी होगा। तो अगर आपका एग्जाम तेईस आठ दो हज़ार चौबीस को है तो 20 तारीख से आप अपने एडमिट कार्ड को डाउनलोड कर सकते हैं। इसके अलावा फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए जो नोटिस है वो आपका और जारी किया गया था, जिसमें मैंने आपको एक नोटिस शो कर दिया है कि किस डेट से आप यहाँ पर अपने एडमिट कार्ड को डाउनलोड कर सकते हैं। और जो सेकंड है वो है फ्रेंड्स, अगर आपकी फ़ोटो में कोई प्रॉब्लम है, आपके फॉर्म अगर अप्लाई करने में या एडमिट कार्ड में अगर आपको फ़ोटो में कोई भी इशू आ रहा है तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। आपका फ्रेंड जो फोटोग्राफ है वो अनुपयुक्त है या उसका स्वयं का नहीं है, तो इस संबंध में आपका जो फोटोग्राफ है वो परीक्षा केंद्र के प्रवेश द्वार पर आपका जो है फ्रेंड्स फोटोग्राफ लिया जाएगा और परीक्षा कक्ष में भी लिया जाएगा। तो ये फोटोग्राफ अन्य कोई कमी नहीं पाए जाने तक अंत तक मान्य रहेगा। तो जो भी फोटो आपकी क्लिक करवाई जाएगी इसके फ्रेंड्स परीक्षा सेंटर पर, वही फोटो आपका मान्य रहेगा अगर कोई दिक्कत आपके एडमिट कार्ड में आ रही है फोटो में तो। तो यहाँ पर friends UP police constable admit card आपका जारी हो गया है। कैसे आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं, क्या-क्या इंस्ट्रक्शंस हैं, क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स आपको लेके जाने हैं, बस टिकट में क्या फ़ायदा मिलेगा, ये सारी जानकारी मैंने आपको प्रोवाइड कर दी है। बाकी की जानकारी फ्रेंड्स आप इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर चेकआउट कर सकते हैं या फ्रेंड्स वीडियो डिस्क्रिप्शन में आप पाएंगे जॉब रास्ता डॉट कॉम पर, वहां पर भी आपको देखने को मिल जाएगी। तो यहाँ पर जो भी अपडेट मैंने आपको प्रोवाइड की है ये अगर आपको पसंद आई है, आप चाहते हैं ऐसे ही रेगुलर अपडेट्स आपको लगातार मिल सके, तो इसके लिए लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिए। बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा YouTube channel. Thanks for watching.